हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपका अपने YouTube channel Sonu online Guru में। आज के वीडियो में आप लोगों को Triangle Counting करना यानी कि त्रिभुज गिनना सिखाने वाला हूं। दोस्तों reasoning का ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इस चैप्टर से हमें हमेशा सभी परीक्षाओं में क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को हम लोग कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, मतलब कि किसी भी फिगर में कैसे हम लोग आसानी से Triangle Counting कर सकते हैं, ये हम लोग आज इस वीडियो में सीखेंगे। दोस्तों बिल्कुल बेसिक से मैं लेके चलूँगा आप लोगों को, जिससे कि आप लोगों को Triangle Counting करने की एक एक बारीकियाँ बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएँ और आप लोग Triangle Counting करने में कभी भी कोई गलती ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करो। तो देखिए यहाँ पर ये पहला फिगर है, इसमें हमें क्या करना है, Triangle Counting करना है। तो बहुत ही आसान से हम लोग कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये एक त्रिभुज है और ये दूसरा त्रिभुज है। तो टोटल इस फिगर में हमें कितने त्रिभुज देखने को मिल रहे हैं, टोटल इस फिगर में हमें दो त्रिभुज देखने को मिल रहे हैं दोस्तों। तो इस फिगर में टोटल दो त्रिभुज हैं। चलिए नेक्स्ट फिगर देखते हैं। देखिए यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर ये एक चतुर्भुज है। देखिए एक दो तीन चार, चार भुजाओं से घिरा क्षेत्र है, मतलब कि यह एक चतुर्भुज है। तो इसमें हमें Triangle Counting करना है। तो कैसे हम लोग आसानी से कर सकते हैं, तो इसके लिए एक नियम है दोस्तों कि चतुर्भुज के अंदर जितने भी छोटे त्रिभुज हैं उनको हमें काउंट कर लेना है और उसमें सिंपल हमें दो का मल्टीप्लाई कर देना है, तो उस फिगर में उतने त्रिभुज हो जाएंगे। तो देखिए इसमें हम लोग सबसे पहले काउंट कर लेते हैं छोटे त्रिभुज कितने हैं, एक दो तीन और चार, टोटल चार त्रिभुज हैं। तो हमें इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी दोस्तों, four multiply by two equal to कितना हो जाएगा, एट। मतलब कि इस फिगर में टोटल कितने त्रिभुज हैं, आठ त्रिभुज हैं। इसे मैं आप लोगों को काउंट करके दिखा देता हूं। देखिए एक दो तीन चार, चार तो हमारे बेसिक त्रिभुज हो गए। उसके बाद देखिए ये एक ठो ले लेंगे हम लोग पाँच, और फिर ये वाला ले लेंगे छः, उसके बाद हम लोग ये वाला ले लेंगे सात, उसके बाद ये वाला हम लोग ले लेंगे आठ। मतलब कि टोटल चार छोटे त्रिभुज हैं और चार जो है बड़े त्रिभुज हैं। टोटल मिला के कितने हो गए, आठ त्रिभुज हो गए। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट फिगर देखते हैं। यहाँ पर देखिए इस फिगर में कितने त्रिभुज होंगे, तो सबसे पहले हम लोग अंदर वाले छोटे त्रिभुजों को काउंट कर लेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, टोटल आठ हैं। मतलब कि इस फिगर में त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, आठ multiply by two equal to sixteen. इस फिगर में टोटल सोलह त्रिभुज हो जाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। ये हमारा फिगर है और इसमें हमें क्या करना है, त्रिभुजों की संख्या निकालना है। तो देखिए अगर इस फिगर में ये वाली लाइन नहीं रहती तो हमारे पास कैसा फिगर हो जाता, हमारे पास एक फिगर मिल जाता और वो कुछ ऐसा होता।
ठीक है दोस्तों, वो कुछ ऐसा होता। तो इसमें हम लोग त्रिभुज काउंटिंग कैसे करेंगे? सिंपल हमें क्या करना है कि इस फिगर के अंदर जितने भी छोटे त्रिभुज हैं उनको हमें काउंट कर लेना है। देखिए एक, दो, तीन और चार, सभी को ऐड कर लेंगे हम लोग दोस्तों। तो देखिए क्या हो जाएगा, four plus three plus two plus one कितना हो जाएगा, चार तीन सात दो नौ एक दस, टोटल दस त्रिभुज निकल के आ गए। अब इसमें क्या किया है कि इसमें एक और लाइन कर दिया है, तो इसको हम लोग कैसे काउंट करेंगे, चलिए अब हम लोग मेन फिगर को सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर तो हो जाएगा एक, दो, तीन और चार, सबको हम लोग ऐड कर लेंगे दोस्तों। तो देखिए सबको ऐड कर लेंगे तो क्या निकल के आ जाएगा हमारा, देखिए एक प्लस दो तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, टोटल यहाँ पे हमारे दस त्रिभुज बन गए। अब यही काम ऊपर भी हुआ है, एक बेस पे एक बेस को चार भागों में बांटा गया, यही काम ऊपर भी हुआ है, तो ऊपर भी हम लोग काउंट कर लेंगे। देखिए एक, दो, तीन और चार, सबको अगर हम लोग ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा दस, मतलब कि दस त्रिभुज यहाँ बने, दस त्रिभुज यहाँ बने, टोटल इस फिगर में कितने त्रिभुज हो जाएंगे, ट्वेंटी। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और अगर मान लीजिए इसी फिगर में अगर यहाँ पे एक और भाग होता और यहाँ पर एक और भाग बांट दिया होता, मतलब कि टोटल इस फिगर को अगर तीन तीन पार्ट में बांट देता तो क्या होता, सिंपल हमारा एक पार्ट का मान दस आ रहा है तो तीन पार्ट का मान कितना हो जाएगा, ten multiply by three equal to thirty आ जाएगा। तो इसके लिए हमारा ट्रिक क्या हो गया, इसके लिए हमारा ट्रिक ये है दोस्तों कि इस फिगर में त्रिभुजों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, ऊर्ध्वाधर खंडों का योग। ये जो खंड हैं उनका योग ही तो कर रहे हैं हम लोग, तो ऊर्ध्वाधर खंडों का योग मल्टीप्लाई बाई कुल क्षैतिज रेखाएं। जैसे देखिए यहाँ पर ये तीन भाग में बट गया, तो इसमें ऊर्ध्वाधर खंड कितने हो गए, एक दो तीन चार, चारों को हम लोग ऐड कर दे रहे हैं तो टेन आ जा रहा है। तो ऊर्ध्वाधर खंडों का योग और मल्टीप्लाई बाई कुल क्षैतिज रेखाएं, कुल क्षैतिज रेखाएं कितनी हो गई, एक दो तीन हो गई, तो इसमें तीन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो अगर ऐसा फिगर होगा तीन पार्ट में बटा होगा तो उसमें टोटल तीस त्रिभुज हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, थर्टी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा। इस टाइप के फिगर भी हमें परीक्षाओं में देखने को मिल जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या किया है, कुछ नहीं है, बहुत ही आसान है, देखने में जटिल लग रहा है। पहले वाला ये जो फिगर है इसी में इसी फिगर को उल्टा करके एक बार और लगा दिया है। ठीक है, अगर ये वाला फिगर ना रहता तो ये कैसा रहता, ऐसा रहता। तो ऐसे फिगर को तो हम लोग काउंट करना सीखे ही हैं, तो कैसे काउंट करेंगे चलिए देखते हैं। सिंपल हम लोग क्या करना है कि अंदर वाले छोटे त्रिभुजों को नंबरिंग कर देना है, काउंट कर लेना है। ठीक है, तो देखिए एक दो तीन चार और पाँच, सभी को ऐड कर देना है दोस्तों हमें। तो देखिए one plus two plus three plus four plus five, total add करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए दो एक तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह, टोटल इसमें कितने आ गए त्रिभुज, पंद्रह आ गए।
इस वाले, इस वाले फिगर में टोटल पंद्रह त्रिभुज आ गए। तो अब वही काम हम लोग ऊपर भी करेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच खंडों में बटा है, सभी को हम लोग ऐड कर देंगे। कितना हो जाएगा, दो एक तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह, पंद्रह आ गया। मतलब कि हमारे कितने त्रिभुज होंगे टोटल, पंद्रह ऊपर और पंद्रह ये नीचे, पंद्रह प्लस पंद्रह इक्वल टू कितना हो गया, थर्टी त्रिभुज हो गए। टोटल इस फिगर में थर्टी ट्रायंगल हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए जब भी हमें इस टाइप के फिगर देखने को मिले कि इस फिगर में हमें क्या देखने को मिल रहा है कि ऊर्ध्वाधर खंडों को कई पार्ट में बांटा गया है, ठीक है, और उसमें ऊर्ध्वाधर खंडों को कभी तीन बार बांटा गया है, किसी में दो बार बांटा गया है, किसी में तीन बार बांटा गया है, ऊपर नीचे करके। तो जब भी हमें ऐसा फिगर देखने को मिले तो इसको, इसमें हम लोग Triangle Counting कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग बेस वाले लाइन को लेंगे और इसमें हम लोग Triangle Counting करेंगे। तो देखिए एक दो तीन चार, सभी को ऐड कर लेंगे हम लोग, एक दो तीन तीन छः चार दस, टोटल यहाँ पे कितने आ गए, दस आ गए। अब वहाँ अब इस वाले लाइन को लेंगे हम लोग, तो देखिए एक दो तीन, तीन दो पाँच एक छः, यहाँ पर हमारे कितने आ गए, छः आ गए। अब हम लोग इस वाले लाइन को लेंगे, मतलब हमें नीचे से शुरू करना है और धीरे धीरे ऊपर बढ़ते जाना है और काउंटिंग करते जाना है। इस वाले लाइन को लेंगे तो देखिए एक दो, दो प्लस एक कितना होता है, तीन होता है। यहाँ पर हमें तीन त्रिभुज मिल गए। अब हम लोग इस वाले लाइन को लेंगे तो देखिए यहाँ पर एक दो और तीन, यहाँ पर तीन त्रिभुज मिल गए, तीन पार्ट मिल गए हम लोगों को। तो इसको हम लोग ऐड कर लेंगे। देखिए दो एक तीन तीन छः, यहाँ पर कितने त्रिभुज मिल गए, तो यहाँ पर हमें टोटल छः त्रिभुज मिल गए। अब सिंपल हम लोग को क्या करना है दोस्तों, सभी को ऐड कर देना है। सबसे पहले हमें क्या मिला, दस त्रिभुज मिले। उसके बाद हमें क्या मिला, छः त्रिभुज मिले। उसके बाद हमें क्या मिला, यहाँ पे तीन त्रिभुज मिले। उसके बाद हमें क्या मिला, यहाँ पर छः त्रिभुज मिले। टोटल कितने त्रिभुज हो गए दोस्तों, देखिए दस छः सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, उन्नीस एक बीस पाँच पच्चीस, टोटल इस फिगर में ट्वेंटी फाइव ट्रायंगल हो गए। मतलब कि ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। इस टाइप के फिगर भी हमें अक्सर परीक्षाओं में देखने को मिल जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन को हम लोग कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, चलिए सीखते हैं। देखिए जब भी हमें ऐसा फिगर देखने को मिले, मतलब कि अंदर वाला त्रिभुज बाहर वाले त्रिभुज की सभी भुजाओं को छुए, तो उसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए जब भी हमें ऐसा फिगर देखने को मिले कि अंदर वाला त्रिभुज बाहर वाले त्रिभुज की सभी भुजाओं को छुएगा, तो अंदर कितने त्रिभुज बनेंगे, चार त्रिभुज बनेंगे, और बाहर वाले त्रिभुज की काउंटिंग हम लोग बाद में करेंगे दोस्तों। तो देखिए अंदर कितने त्रिभुज बन रहे हैं, छोटे त्रिभुजों को सबसे पहले हम लोग काउंट कर लेंगे।
देखिए एक, दो, तीन और यहाँ पर चार, टोटल चार त्रिभुज हो गए। और बाहर वाले त्रिभुज की काउंटिंग हम लोगों को सबसे बाद में करना है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार और एक बाहर वाला, टोटल इसमें कितने त्रिभुज हो गए? तो इस फिगर में टोटल पांच त्रिभुज हो जाएंगे। अब चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं। देखिए इस फिगर में कितने त्रिभुज निकालते हैं हम लोग। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या देख रहे हैं कि नीचे एक ठो अंदर एक ठो छोटा त्रिभुज है, ये इस वाले त्रिभुज की सभी भुजाओं को छू रहा है और ये वाला जो त्रिभुज है ये बड़े वाले त्रिभुज की सभी भुजाओं को छू रहा है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अंदर से शुरू करेंगे, छोटे वाले त्रिभुज को पकड़ेंगे। सबसे पहले छोटा वाला त्रिभुज बड़े वाले त्रिभुज की सभी भुजाओं को छुआ छू रहा है, तो अंदर हमारा कितना त्रिभुज बन जाएगा, चार त्रिभुज बन जाएगा, जो कि मैंने अभी इस फिगर में आप लोगों को बताया, समझाया रूल, ठीक है। अब देखिए अब ये वाला त्रिभुज जो है ये ये वाले त्रिभुज की सभी भुजाओं को छू रहा है, तो अंदर अंदर कितना त्रिभुज बन जाएगा, चार और त्रिभुज बन जाएगा। और सबसे बड़ा जो बाहर वाला त्रिभुज है उसका काउंटिंग हमें बाद में करना है। अब आगे हमें क्या देखने को मिल रहा है दोस्तों, देखिए यहाँ पर ऊपर अगर ये पार्ट बांट रहा है तो यहाँ पर कितने त्रिभुज हो रहे हैं, एक दो, दो त्रिभुज बन रहे हैं। यहाँ पर कितने त्रिभुज बन रहे हैं, एक दो। यहाँ पर कितने त्रिभुज बन रहे हैं, एक दो। टोटल हमारे कितने त्रिभुज होंगे, देखिए यहाँ पर दो प्लस ये वाला दो और प्लस ये वाला दो, और उसके बाद में सबसे बाद में हमें बाहर वाले त्रिभुज को काउंट करना है। तो सबसे बाहर में एक त्रिभुज है, इसको भी हम लोग ऐड कर देंगे। तो टोटल इस फिगर में कितने त्रिभुज हो गए, देखिए चार चार आठ दो दस दो बारह दो चौदह एक पंद्रह। तो टोटल इस फिगर में हमें पंद्रह त्रिभुज देखने को मिल रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फिफ्टीन, यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस फिगर में टोटल पंद्रह त्रिभुज हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। इस टाइप का फिगर सैकड़ों बार परीक्षाओं में पूछा गया है दोस्तों। तो इस टाइप के फिगर को हम लोग कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, चलिए सीखते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है कि इस पूरे फिगर में जितने भी छोटे त्रिभुज हैं उन्हें हमको काउंट कर लेना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। अब इस फिगर में Triangle Counting करने के लिए हमारे पास एक ट्रिक है। ट्रिक क्या है, देखिए ट्रिक है हमारा अंदर वाले छोटे त्रिभुजों की संख्या गुना दो माइनस पाँच। यही इस फिगर को सॉल्व करने का सबसे आसान ट्रिक है दोस्तों। तो देखिए इसमें हम लोग सिंपल रख देंगे, अंदर वाले छोटे त्रिभुजों की संख्या कितनी निकल के आई है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। टोटल अंदर अंदर नौ छोटे त्रिभुज हैं। तो अंदर वाले छोटे त्रिभुजों की संख्या कितनी है, नौ है। नौ मल्टीप्लाई बाई टू करना है हम लोगों को और माइनस क्या कर देना है, फाइव कर देना है। तो nine multiply by two minus five करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग। तो देखिए नाइन टू जा क्या होता है, एट्टीन होता है।
Eighteen minus five equal to क्या आ जाएगा, थर्टीन। मतलब कि इस क्वेश्चन, इस फिगर में टोटल कितने त्रिभुज हो जाएंगे, टोटल तेरह त्रिभुज हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज आप लोगों को हमेशा हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहें। Thanks for watching friend, bye bye.